दोस्तों टॉप सेवन खतरनाक phone बताऊंगा आपको, जहां पर आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा। और ये phone आपको मिल जाएंगे under 25000 की रेंज में। यहाँ पर सेल भी चल रही है जिसमें दो phone ऐसे आ चुके हैं कम प्राइस पे जो देखकर आपको मजा आएगा, प्योर Flagship Killer. अब मैं पहले बात करता हूँ redmi Note 12 Pro की। अब देखो ये phone पच्चीस हज़ार का है, लेकिन बैंक ऑफर लगाकर इक्कीस पाँच सौ में ये phone आपको मिल सकता है। अगर आपको Xiaomi की 12 सीरीज़ का कोई phone चाहिए तो ये एक सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल smartphone है। इस रेंज में आप ये phone देख सकते हैं। ग्लास बिल्ड क्वालिटी है, अच्छा लगता है, इन फील काफ़ी अच्छी है, डिस्प्ले phone का कमाल का है, वन ट्वेंटी का रिफ्रेश आपको मिल जाएगा एमोलेड डिस्प्ले के साथ। और इसका camera भी मुझे ठीक लगा प्राइस के हिसाब से। बाकी मैंने कंपैरिजन किया हुआ है इसका realme के साथ, वो आप चेक कर लेना, क्योंकि नेक्स्ट phone हमारा realme 10 pro plus C है। ये phone भी आपको पच्चीस हज़ार से थोड़े कम में मिल सकता है बैंक ऑफर लगाकर। अब इस phone की खास बात मिलती है कि आपको Flagship Experience हो जाएगा, वो भी इस रेंज में। यहाँ पर आपको मिल जाता है curve display, AMOLED panel, one twenty hertz का रिफ्रेश रेट, साथ में इन एंड फील इस phone की मस्त है। इसकी मेन एडवांटेज है कि ये कॉम्पैक्ट और लाइट वेट smartphone है। Redmi Note 12 Pro में क्या था ना, यहाँ पर एक कॉम्पैक्ट वाली फील आपको नहीं आएगी। तो यह काफ़ी बड़ा smartphone है, गेमिंग अगर आप करेंगे तब आपको यहाँ पर अच्छा लगेगा, लेकिन वैसे नॉर्मल यूज़ में आपको उतना कंफर्टेबल ये phone शायद ना लगे। दोनों में आपको मिलता है डायमेंसिटी 1080 प्रोसेसर, जो कि ज़्यादा ऑप्टिमाइज है realme 10 pro plus में। बाकी कंपैरिजन देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अब बात करते हैं नेक्स्ट phone के बारे में, जो कि है samsung की तरफ से। अगर आपको इस रेट में samsung का phone चाहिए तो Samsung Galaxy M fifty three five G आपको मिल जाएगा इक्कीस बाईस हज़ार के आसपास की रेंज में। अब देखो मुझे आपके बहुत सारे कमेंट्स मिलते हैं कि हमें samsung का phone चाहिए, बीस हज़ार तक चाहिए। बीस हज़ार में तो कोई अच्छा phone नहीं है जो मैं आपको रिकमेंड करूँ, लेकिन इक्कीस बाईस में ये phone अच्छा है, काफ़ी स्लिम और लाइट वेट ये phone है। ये भी बड़ा है लेकिन काफ़ी स्लिम है, तो यूज़ करने में ये कंफर्टेबल फील होता है। डायमेंसिटी 900 यहाँ पर आपको मिल रहा है। गेमिंग आप यहाँ पर भी अच्छी खासी कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एमोलेड डिस्प्ले यहाँ पर कमाल का है, वन ट्वेंटी का रिफ्रेश रेट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो नोक सिक्योरिटी वगैरह का एडवांटेज आपको यहाँ पर मिल जाता है। बाकी जो मेरी रिकमेंडेशन रहेंगी, मैंने प्रोडक्ट टैग किया हुआ है, वो आप चेक कर लेना, जो भी ऑफर चल रहे हैं आपको पता चल जाएगा। Flagship Killer से पहले हम देख लेते हैं एक मोटोरोला का smartphone जो कि है moto edge 30। Moto edge 30 क्या है ना, एक मैं कह सकता हूँ अंडररेटेड phone है इस रेंज का। जितनी इसकी चर्चा होनी चाहिए थी उतनी नहीं हुई है। यहाँ पर आपको seven seventy eight G plus मिल जाएगा, जो कि ज़बरदस्त वाला प्रोसेसर रहता है। आपको यहाँ पर बहुत ही स्लिम और लाइट वेट डिजाइन मिल रहा है इस phone का। थिंकशील्ड सिक्योरिटी भी यहाँ पर आपको मिल रही है। तो ये भी एक बहुत अच्छा पैकेज है उस रेंज बाईस तेईस हज़ार का। अगर आपको उस रेंज में कोई ऐसा phone चाहिए जहाँ पर कस्टम यूआई का कोई पंगा ना हो, because MIUI हो चाहे realme हो, वहाँ पर कस्टम यूआई का थोड़ा पंगा रहता है, बग्स वगैरह थोड़े देखने को मिल जाते हैं। ऐसी दिक्कत आपको मोटो एज 30 में नहीं आएगी, कोई एड्स का पंगा नहीं होगा और हॉट ऐप हॉट गेम जैसी दिक्कत नहीं है यहाँ पर। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ दो Flagship Killer smartphone. उससे पहले आप Subscribe करना मत भूलिएगा। यहाँ पर Flagship Killer में एक phone तो आता है realme GT Neo 3D। आपको पता है ये phone तीस हज़ार का था, लेकिन कम प्राइस पे ये phone आकर अब आपको चौबीस का मिल रहा है। मैं जानता हूँ कुछ टाइम पहले बाईस का आ चुका है, लेकिन अब वो टाइम नहीं है। आजकल phone थोड़े महंगे हो गए हैं, इतने में पता नहीं कब आएगा। फिलहाल ये चौबीस का मिल रहा है और चौबीस में ये भी एक बहुत ही अच्छा phone लगा मुझे। इस phone में है Snapdragon eight seventy, AMOLED display, one twenty hertz refresh rate, stereo speakers, कोई यहाँ पर कमी नहीं छोड़ी गई है। मैंने ये कवर किया हुआ है, वो आप चेक कर लेना, आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। बस मुझे इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वगैरह ना वो लग रहा था कि और इंप्रूव होनी चाहिए थी, उसके अलावा कोई दिक्कत नहीं थी। अब मैं आपको बताता हूँ एक और Flagship Killer phone जहाँ पर build quality in and feel भी अच्छी है। आप में से काफ़ी लोग कहते हैं कि मैं iQOO को रिकमेंड क्यों करता हूँ। अब आप खुद बताओ, अगर आपको पच्चीस हज़ार में मिल रहा है eight seventy, stereo speaker, AMOLED display, one twenty का रिफ्रेश रेट और एक ज़बरदस्त वाला camera, इस रेंज में तो मैं कैसे रिकमेंड ना करूँ। ये एक ट्रू Flagship Killer है पच्चीस हज़ार की रेंज का, आप देख सकते हैं ये phone. अभी आपको पता है iQOO Neo 7 भी लॉन्च हो रहा है, मैंने इनका कंपैरिजन भी किया हुआ है Neo 6 वर्सेस Neo 7 का, वो भी आप चेक करना मत भूलना। वहां पर आपको डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आपको दोनों में से किस phone में इन्वेस्ट करना है। iQOO neo 6 एक ऐसा phone है जहां पर आपको इनकी अपनी मार्केट नहीं मिल रही है। अगर आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है तो प्ले स्टोर ही आपको वहां पर मिलेगा। ये प्लस पॉइंट है, अपनी सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए ये मैं आपको बोल रहा हूँ। वहां पर क्या रहता है, जो न्यू वाला you I iQOO का अलग से इनकी मार्केट मिल गई है, हॉट ऐप हॉट गेम्स का सेक्शन मिल रहा है, जहां पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको अपनी मार्केट में ले जाएंगे, जहां पर बैन ऐप भी आपको देखने को मिल जाएंगी। ऐसी दिक्कत यहाँ पर नहीं है। तो कुल मिलाकर यही कुछ खतरनाक phone थे जो मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ पच्चीस हज़ार के आसपास की रेंज में। अब आप बताना मुझे कमेंट्स में, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप इनमें से किस phone में इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.